हर मौसम एक थोड़ा साफ और मैं हो रहाऊ एक यह देखो सम ने मेरा समन रखा होगा और यह समन है पिछे मेरा अब मैं निकलूंगा थोड़ी दीर मां आज मेरा जीचार है यहां से निकल के कैनल रोड से हो के पीछे से हैलीपेड और हैलीपेड से माल दे उत्रा साइड कली तोड़ा साफ लग रहे हैं तो निकलते हैं थोड़ी देर में निकलता हूं अभी यहां से अभी बजने वाले हैं च्छे इस वक्त हो रहे हैं च्छे बजने में दस बार मिनिट है और फिर दिखाता हूं पर कैसा है माहल बाहर रहे है और मैं निकल रहा हूं यह रही हैं अपने अंपना में सब स्वाई हूए हैं और मैं निकल रहा है अठ impressives घरते हैं अभी भी थोड़ा थोड़ा लाइट से यह अगर देखो गया है जो स्ट्रीट लाइट से और बिल्कुल सुनसान है प also been बडेंड़ है जितने में साइक्लिस्ट और रंश निकलते हैं अभी भी यही कहूंगा कि भाइ गृण्लों तो जदा अच्छा है कि उह गृप है अग्रोहें तो तो फोड़ा सा साथ रहता है सबकल खुणे कि यहां अभी भी आंधिरा है और छे सवाच होने को है और अभी यह हाल है इधर किनल रोड के जो प्रिच है एक लगजरी आफ फार्म्स के वहाँ पर जहां भीड़ी रहती है हमेशा और यहां अभी भी सिंसान है दूर अगर नजर डालेंगे तो एक-दो जो मॉर्णिंग वाकर से वह दिख रहे हैं इस उदर से आ रहे हैं और यह जा रही है सहसदारा को अभी भी सुंसान है बिल्कुल और सवाच छे हो रहे हैं इस वक्त सो यह हमारा देहरादूम सुभए इस वक्त आज मौसम भी सही है यानि यह बारिस नहीं हो रही है उपर दिखाता आपने पिके चल्दा रद मैं यहां से निकलोंगा फिलः वा मालदेटा की तरह और मालदेटा जो कहीं बहुत रहती है रटनर्स और उवाकर्स और साथ में सैक्लिस है आस देखते है कोसिस करूंगा कि किसी से मिलूना और जक्वार इसहीदो एक और यह सहस्धारा की वह पुल है जहां पर आपको ज्यादा तर सब की पिक्टर्स मिल जाएगे साइकलेस रवनर्स जो भी है इस ब्रिज में फोटो खिचाए बिना नहीं जा सकता यह देखिए सुनसान है बिलकुल अभी भी और अभी भी अधेरा है यह उपर सहस्धारा की ज आले गाउं से आने का था लेकिन मैंने सोचा अंधेरा ज्यादा है तो रूट बदली मेंने अब जाते होग तोहां से जाओंगा तो फिलाल यह उब्रिज है जहां आपकी बहुत सारी फोटोग्रापस होंगी बहुत सारी तस्वीर होंगी लेकिन साड़े च्छे बजे कुछ कह रहा हूं मैं सिर्फ आगा कर रहा हूं साधान भी नहीं कहूंगा जो है वो चीज़ बता रहा हूं वो चीज़ दिखा रहा हूं आपको यह हाल है इस वक्त हमारे दून का X40 हो गये और अभी भी पूरी सड़क खा लिए यह है एरपोर्ट रोड जो कि सहस्धारा से माल देटर रोड को कनेक्ट करती है और पूरा एकदम सांत है और मैं देखता हूं आ रहा था कि यार कहीं तो चाय मिले लेकिन अभी वी एक भी जो कैफेटेरिया और कैफेज हैं अपर वो खुले नहीं अभी तक और मैं फिर से अपनी चाय की टफरी के इंतिजार में हूं क कि कौन सी मिले तो फिलहाल मैं राजपूर रोड से निकल के यहां तक तो आगया लेकिन अभी तक मुझे एकाद दुकान मिली थी उपर लेकिन मैंने सचा थोड़ा बात में माल देटर तक इस तरफ जाके पेंगे तो इस रोड ता नहीं मिली मुझे फिलहाल एक भी नदेर अब दौरा की पहाड़ियां सामने और ये रहा मसुरी से अधरा बगल में के नाल की आवाज आ रही है आपको के नाल दिखाता हूँ के नाल जो बहरे ही है पानी है लेकिन अभी भी सड़क तो इंतजार है कि इतने ही तो आप तबी खाली है रोड को जी साइकलिस्ट और र अब मालदीवता के बिल्कुल ब्रीज के पास बहु reduced के ने ही भी कली जोड़े विए मार्केट अविब वी बंद है थोड़ा चाय की दुकाने नहीं के इक दो इक तोड दुकान फूंढी ए चाय की दुकाने शिर। लूड बाल देवता रोड अब थोड़ा वाकरों दिख अब ही बिलकुल सांत अमाल्देता रोट सामने आपको पेड़ दिख़ रहा होगा यह देखें यह दिखें आपको अपर अब्रिज के चरूंगा वहाँ भी वह एक पोईंट है जहां पर सभी लोग आते हैं तो वहां की चैनल पहला देखते हैं और उसके बाद करें कि देखते हूं में कि देखता हूं आप पर पहला सेक्लिस मुझें नदी माल देउता सिर्फ माल देउता का ब्रिज है यहां पर जो ऐसे ही खड़ा है जैसे हमेसा रहता है और ये नदी बह रही है जो ऐसे बहती है सुन जर्सा व्यू बिल्कुल आहाँ सांत रहो बस पानी की कल-कल सुनते रहो इसे अचार क्या हो ये माल देउता का भृज और पूरा खाली है अभी भी मेरे पीछे देखो बिल्कुल ये और एक नहीं आ रहा है सब्सक्राइब कर दिर्स खाली सांथ सामने द्वारा और यह नगी इतना जवर्दस नजारा मतलब इससे अच्छा और क्या होगा बस सांथ रहो सुनते रहो एकल-कल फिल्हाल को आज कोई ना साइकलिस है नहीं कोई तो यह है और तब तो साथ से भी उपर हो गया है उजाला पर मौसम एक बार फिल से खराब हो रहा है तो मैं निकलूंगा लेकिन ये जो है बहुत जवर्दस्त है बहुत कर जब है ये पानी कि कलकल और ये मौसम आहा थंडी हवा चल रही है बिल्कुल और वह गालों पर आकर जब लग रही है ना बहुत कर जब हैं हाँ हमन करता है बस योडी नहीं पड़े रहें सांती से प्रकृति के बीच में मेचर के साथ योई यह जानाता है यहें वह जंग्शन जहां से किर्षाली गाउं और इधर को मेरे इधर को इधर को चला गया यह माल दे उता सामने चली गई यह वाला चला गया आपको राइपुर की तरफ यानि कि महारान परताब स्पोर्स कॉलेज का चाओक और यह गया काले गाहों की तरह, उपर को किरसालेगी काले गाहों के, और यहां से, अब मैं निकलूँगा, उपर को लेकिन, आज अभी भी साइकलिस मुझे सिर्फ Å- तीन साइकलिस दिखे, और देखते हैं, अब यैज थोड़े दिर हें estaba करोंगा, अगर कोई दिख जाए तो और नहीं तो मैं निकलूंगा मौसम अब थोड़ा सा खुला भी नहीं कहूंगा पूरी तरह से लेकिन अब थोड़ा सा चेंज हो रहे है अब दो साइकलिस्ट दिख रहे हैं मुझे यह जारें दो साइकलिस्ट अब थोड़ा सा चहल पहल बढ़ गयी है से लेकिन जारें नहीं और यह बड़ा अच्छा है इस अधर अब उजाला भी हो गया और मान देवतारोड अब थोड़ा सा साइकलिस्ट तारने लगे हैं दीरे दीरे साड़े साथ हो चुके हैं और अब साइक्ल चलने लगी है मालदे उतारूर पर भी अब थोड़ा सा माच्छा साइक्लिस दिख गें मुझे यानि कि इस वक्त थोड़ा सा चाहल पहल सुरू हो जाती है साथ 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 बज़े के आसपास मौसम बहुत सुहाना है इस वक्त अगर देखेंगे तो बहुत मज़़दार मौसम है यह देखें इस तरह मालदे उता सामने यह पहाड़ि और यह जा रहा है काले गाउं की तरफ सामने मेरी साथी बक्रीims यह सुनदर जो हरा जंगल भिख रहा है सांत है यह है काले गाउंवाला, काले गाउं से जो माल देखता वाली रोड को कनेक्ट करता है विसली होके यह गाउं, और सांथ है, अभी जो लोकल यहां के लोग हैं वही यहां पर मिलेंगे आपको, यह नीचे गाउं और ये बड़ा सुन्दर सा हराब हरा आजकल बिलकुल लेकिन सांध सामने धनवल्टे की पाड़ेयां भी बर्फ गिरी हुई है और ये रहा यहां से आगे को इधर को निकल जाएंगे है पीचे अलेगां से महलते हैं तो जो कनेक्ट करते हैं यह पोटोर और ये बिलकुल सां अब भी बहुत गरी है अब है अब बहुत गरी हुई है वह पहाड़ी में दिख लिए आपको सामने इपड़ देखें वाइट वेट हो सारा बर्फ है तो फिलाल अब बच्चुकें साड़ेश साथ और हम चले राज़करोट की तरव क्योंकि यहां से आपको पता है कि कि सत तोड़ा उजाला हो गया और अब सड़कों पहला से पहल पहल भी शुरू हो जाएगी फिलाल साम के लाके से मैं चाहूंगा भीड़ भार की तरफ एक वीव और दिखा देता हूँ यह वाइट पीक स्नो बिलकुल सामने चले फिर मुलाकत होगी आपसे कुछ नया कुछ अलग मेरा राजपूर से माल्डे उता जाके वापस आना और रास्ते में थोड़ा बहुत आपको दिखाते हूँ कि किस तरह का महौल रहता है सुबह अपने सहर में फिलहाल ठंड भी है उसकी वज़े से भी है लेकिन जो है वो आपको दिखाने की कोसिस की है